बिहार में अवैध हत्यारों की कोई कमी नहीं भरमार है और बात बात में लोग अवैध हत्यार निकाल कर एक दूसरे को धमकाने के लिए निकल पड़ते हैं अवैध हत्यार में आप समझ रहे होंगे कि हम देशी कटा की बात कर रहे हैं तो आप कलत हैं ब्यार में कारवाइन तक देशी मिलता है और अक्सर अपरादी बरी घटनाओं को अंजाम देने के लिए इस देशी कारवाइन का इस्तमाल करते हैं वैसे कारवाइन देश में सिर्फ पुलिस वालों के पास होता है। पर आज आपको जहानाबाद में दिखाते हैं कि कैसे जमीनी बिवाद में अवैध कारवाइन को लेकर लोग चल रहे हैं। इस कारवाइन वाले आदमी को देखी। इसकी चाल, ढाल और कपरे साफ कहते हैं कि ये खुंखार है और जिस तरह से हाथ में कारवाइन लेकर जमीनी बिवाद में विरोधी को धमकानी निकला है उससे साफ है कि जहानाबाद में लोगों को पुलिस का खौफ नहीं है। इसके हाथ में कारवाइन है और जेब मी गोलियां यानि सिर्फ कारवाइन ही नहीं या गोली चला कर लटा है और इसकी इस कारगुजारी को दूसरे घर से लोगों ने रिकार्ड कर लिया है। इसके एक साथी के पास देखे कि देशी कटा भी है और यह तस्विर बताने के लिए काफी है कि बिहार में शुशासन का नारा सिर्फ दिखाने के लिए और हकीकत में लोग एक दूसरे से हत्यार निकाल कर हमला भी करते हैं। यह वीडियो चहनाबा जिले के काकथाना श्रेत्र के नगवा गाउं का है जहां पुर्व से विवादित भूमी पर धान रोपने को लेकर उत्पन विवाद में एक पक्ष के दो बेक्टियों के द्वारा हत्यार लहराने के वीडियो सामने आया है। वीडियो में एक व्यक्ति के हाथ में देशी कारवाइन तो वहीं दूसरे के हाथ में देशी कट्टा नज़र आ रहा है। व्यक्तियों ने हाथ यार निकाला था। हालाकि मिली जानकारी के अंसार दो से तीन डाउन फाइरिंग में इन लोगनी की थी। अब पुलिस इस वीडियो की सत्यापन कर कारवाई में जुट गई है। खोलासा के लिए जहाना बात से मुकेश कुमार की एक खास रिपोट। झालासा रिपोट।